नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Padtaal Duniya Bhar Ki. Padtaal Duniya Bhar Ki में हम आपके साथ चर्चा करते हैं कि दुनिया भर की राजनीति में, कूटनीति में क्या-क्या नए डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, दुनिया में क्या-क्या उठापटक चल रही है। आज आपके साथ इस कार्यक्रम में हम दो अहम डेवलपमेंट्स पर चर्चा करेंगे, जिन पर बातचीत यूं तो बहुत कम है, लेकिन दुनिया की कूटनीति के लिए वे हैं बहुत अहम। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे शांगरीला डायलॉग से, जो हुए 10 से 12 जून को Singapore में, और इसमें 40 से अधिक देशों के 500 प्रतिनिधियों ने भाग लिया, चर्चा की। और दूसरी अहम खबर जो अमेरिका से आई है, जो Summit of Americas, अमेरिका के राष्ट्रपति बाइडन ने जो कॉल किया था, जो वहां पर नाइन्थ समिट था, यानी नौवां सम्मेलन, लेकिन वहां हुआ बिल्कुल उल्टा। उन्होंने कोशिश की कुछ देशों को बाहर रखने की, उन देशों को जिनसे उनकी विचारधारा नहीं मिलती, जैसे क्यूबा, वेनेजुएला, और उन्होंने सोचा कि यह सब कुछ बहुत साधारण ढंग से चल जाएगा, लेकिन हुआ नहीं। बड़े पैमाने पर 10 से अधिक देशों ने इस समिट का बायकॉट किया। इसका देश की, दुनिया की राजनीति पर क्या असर पड़ा, इस पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति पर निगाह डालने पर प्रबीर, हमें ये दिखाई दे रहा है कि एशिया पूरा का पूरा ये जो इलाका है, ये लगातार खबरों में बना हुआ है। अभी जो अहम समिट हुई, जो कि शांगरीला समिट के तौर पर जानी जाती है, 2002 से हो रही है, पिछले दो साल नहीं हुई थी, उसके बाद हुई, जिसमें तकरीबन 40 देशों ने शिरकत की, 500 से अधिक प्रतिनिधि वहां पर गए। सबसे जो खास बात दिखाई देती है कि इस समिट में, ये जो Singapore में समिट हुई, इसमें कई ऐसे मुद्दों पर चर्चा हुई, ऐसे देशों के बीच बातचीत हुई जो सामान्य तौर पर बातचीत नहीं करते थे। यहाँ यूक्रेन पर बातचीत हुई, रूस और अमेरिका को लेकर बातचीत हुई, चीन को लेकर बातचीत हुई। आप कैसे इस समिट की जो खासियत है उसे देखते हैं? वह भी इसलिए ज्यादा क्योंकि पहली बार ऐसा हुआ है कि भारत इसमें कोई बड़ी भूमिका निभाता हुआ हमें नजर नहीं आया।
देखिए, पहले तो है कि शंग्रीला डायलॉग्स जो कही जाती है वो एक मंच है जहां पर लोग आके मिलते हैं, वहां कोई निष्कर्ष नहीं निकलता, वो मान के चलते हैं। बातचीत का एक प्लेटफॉर्म है और वहां पर दूसरे लोग भी होते हैं, तो बातचीत अलग-अलग बातचीत भी हो सकती है। इस बार की शांगरीला डायलॉग में दो मुख्य चीज है। एक तो है कि चीन और अमेरिका इस पे पार्टिसिपेट किया, काफी हाई लेवल पार्टिसिपेशन दोनों का रहा और दोनों अलग इस मुद्दे पे अपने जो बातचीत उनकी अपनी है, जो कई बार काफी विवादास्पद रहा है, काफी झगड़ा से शुरू हुआ था, आपको याद होगा जो पहली बार मिले थे तो काफी झगड़े से शुरू हुआ था। तो इस बार लगता है कि कुछ उनमें क्या कह सकते हैं, बातचीत का टेम्पर थोड़ा कम था, टेम्परेचर जो है इतना ऊंचा नहीं था। तो इनकी जो बातचीत दोनों की हुई है, चीन और चीन और अमेरिका के बीच में, डिफेंस सेक्रेटरी डिफेंस मिनिस्टर के तौर पे, ये लगता है कि कुछ हद तक सिविल रहा, उस झगड़े की वो नजर नहीं, ताव जो है नजर नहीं आया। लगता है कि बातचीत इस बार सिविल रहा और यही दो प्रतिक्रिया दोनों देशों की जो उनकी एड्स है, उनकी जो बातचीत से लग रहा है। तो ये अच्छी बात है, चीन और अमेरिका युद्ध ना करे, झगड़ा झगड़ा ना करे, दुनिया के लिए अच्छी बात है। पर जो मूल वहां पर इशू है वो ताइवान को लेके, वो अभी भी बना हुआ है।
जी, क्योंकि काफी अहम है, थोड़ा उसके बारे में बताइए कि उस दिशा में क्या जो स्टेटमेंट जारी हुआ उसमें पहले के स्टेटमेंट और इस बार वाले स्टेटमेंट में क्या कोई अंतर है?
देखिए, बीच में उन्होंने ड्रॉप कर दिया था अपना पोजीशंस की अमेरिका ने कि ताइवान एक चीन का अविच्छेद्य अंग है, ये उनका पहले हुआ करता था। ये कुछ दिनों में, कुछ दिनों पहले देखा कि ये लाइन ड्रॉप हो गया था। ये लाइन इस शांगरीला डायलॉग के पहले ही उन्होंने फिर डाल दिया है, ये लाइन इस वक्त है। इसका मतलब ये डायरेक्ट पोजीशन अमेरिका नहीं ले रही है कि ताइवान एक अलग मुक्त राष्ट्र है, उसके साथ हम कोई भी संबंध बना सकते हैं। तो ये जो उन्होंने कहा है, कुछ हद तक डिप्लोमेटिक हवा को साफ किया है कि शायद युद्ध इस वक्त नहीं होगा। चीन ने ये साफ साफ कहा है, अगर ताइवान अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषणा करता है तो हम ताइवान को मिलिट्री रूप में हम उसको फिर वापस कर लेंगे। जब तक नहीं करता तब क्या करेंगे ये बोला नहीं है, पर बहुत दिन से, दश, दशकों से ये पोजीशन चीन की रही है, ताइवान में हम मिलिट्री कोई पदक्षेप नहीं करेंगे, हस्तक्षेप नहीं करेंगे अगर वो डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस वहां नहीं करते। तो लगता है कि एक यथास्थिति की ओर जा रहा है, पर देखने की बात है कि अमेरिका, जापान इसका क्या भूमिका होगा और ताइवान का एक हिस्सा इंडिपेंडेंस घोषणा करना चाहता है।
जी।
हालांकि उसमें कोई खास फर्क नहीं पड़ता अंतर्राष्ट्रीय तौर पे, यही है कि वो यूनाइटेड नेशंस में उनको सीट मिलेगी और उनको और भी जगहों पे इंटरनेशनल तौर, तौर पे एक राष्ट्र की पूरी स्वीकृति मिलेगी। इस पे फर्क है, पर इतना बड़ा फर्क नहीं है, इतना बड़ा जोखिम में वो खुद अपने आप को डाले।
और इसमें जो एक सबसे बड़ी बात जिस पे ध्यान दिया गया और तमाम जगहों पे मुझे लगता है उस पर थोड़ी सा विश्लेषण होना भी ज़रूरी है कि आखिर भारत और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो पहले, इससे पहले जो समिट हुआ था उसमें काफ़ी एम्बिशियस योजना थी, इस जो डायलॉग है शांगरीला डायलॉग, उसमें भारत की कोई भूमिका दिखाई नहीं दी, तो इसके पीछे क्या कोई ठोस वजह है?
देखिए, आर्थिक रूप में हम आसियान के साथ एंगेज नहीं कर पा रहे हैं, जो अमेरिका का भी कमजोरी रहा है। हालांकि वो कुछ कह रहे हैं हम कुछ करेंगे, प्लेटफॉर्म बनाएंगे, पर खास कोई उस तरह को अगुवाई अगुवाई करने की कोई कोशिश नहीं है। तो सिर्फ अगर स्ट्रेटेजिक तौर पे अब साउथ ईस्ट एशिया को देखें, ट्रेड और इकोनॉमी के तौर पर नहीं देखें, तो हिंदुस्तान का खास भूमिका उस पर है नहीं। तो ये पहले 2018 में जब शांगरीला डायलॉग में मोदी ने पार्टिसिपेट किया था, तो लगता है कि उनकी एक ख्वाहिश थी कि हम वो क्वाड से के बाद साउथ ईस्ट एशिया में भी स्ट्रेटेजिक तौर पे घुसेंगे। पर जब से ये ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस का संधि हो गई, साफ निकल आया कि साउथ ईस्ट एशिया के लिए ऑस्ट्रेलिया को अमेरिका एक महत्व देता है जो हमको हिंदुस्तान को नहीं देता है। उसको देखते हुए मुझे लगता है कि शांगरीला डायलॉग में ना तो आर्थिक रूप में ना तो स्ट्रेटेजिक रूप में उनको खास कुछ दिखाई पड़ रहा है। क्वाड में अभी भी हिंदुस्तान तो पैर रखा हुआ है, अभी भी क्वाड का हिस्सा है, पर क्वाड का भविष्य क्या है, आर्थिक है, स्ट्रेटेजिक है, क्या है, वो अभी पता नहीं चल रहा है।
जी।
क्योंकि मिलिट्री तौर पे हिंदुस्तान अभी, भारतवर्ष अभी अमेरिका का खेमे में जाने के लिए इनकार कर दिया। वो यूक्रेन और रूस लेके वो बड़ा साफ हो गया है। हम एक दूरी बना के रखना चाहते हैं, अपना कहते स्ट्रेटेजिक इंडिपेंडेंस जो है वो ऑटोनॉमी जो है वो बरकरार रखने चाह रखना चाहते हैं। इसीलिए पूरा अमेरिका के खेमे में नहीं जाएंगे। हालांकि चीन को लेकर अमेरिका को साथ लेने के लिए भारतवर्ष तैयार है, पर आसियान हो, यूक्रेन हो, रूस हो, इन सब मामलों में हम एक दूरी उनके साथ, अमेरिका के साथ बनाए रखने की कोशिश कर रहे हैं। इसीलिए मुझे लगता है शांगरीला डायलॉग को इतना महत्व नहीं दिया है। तो वैसे डायलॉग की जगह, तो इसीलिए वहां कोई खास ठोस बात नहीं हो रहा है। डायलॉग जो है इस बार जो अहमियत है वो चीन और अमेरिका वहां पर बैठ के अलग बातचीत की है, और ये शांगरीला डायलॉग का इस बार का जो महत्व है मेरे ख्याल से सबसे बड़ा यही है।
अब हम चलते हैं दूसरे समिट, दूसरे सम्मेलन की तरफ।
जो अमेरिका ने जिसे कॉल किया था नाइन्थ समिट ऑफ अमेरिकाज, जिसको लेकर बहुत एम्बिशियस योजना भी थी और वहां पर उन्होंने बहुत साफ किया था अमेरिका ने, बाइडन ने, कि कुछ देशों से जिनका उनका वैचारिक मतभेद है उनको वहां पर आमंत्रित नहीं किया था। और ये चीज़ ऐसे बढ़ी, इसका स्नोबॉल इम्पैक्ट ऐसा हुआ कि एक देश के बाद दूसरा देश, तीसरा देश, Latin America के देशों में बहुत बड़े पैमाने पर ये जो एक्सक्लूजन किया था अमेरिका ने, उसका सीधे सीधे छाप पड़ी और एक तरह से दिखाई दे रहा है कि यह सम्मेलन जो नाइन्थ सम्मेलन था, यह विफल सम्मेलन साबित हुआ बाइडन के लिए। आ, क्या ये अंदाज़ा उनको लग नहीं पाया था कि इस तरह से वो क्यूबा, वेनेजुएला को लेकर जो उनके रिजर्वेशंस हैं वो इस तरह से बढ़ जाएंगे?
देखिए, अमेरिका का दो पहलू रहा है। पहले तो है कि साउथ अमेरिका को और या सेंट्रल अमेरिका को वो अपना समझते थे, ये तो हमारा जागीर है, तो इसमें इनका कोई अलग अस्तित्व नहीं है, हम उठने के लिए कहेंगे तो उठेंगे, बैठने के लिए कहेंगे तो बैठेंगे। तो ये नियत जो है अभी भी लगता है अमेरिका की एक रही है। और जो बदलाव Latin America में, साउथ, चाहे वो साउथ अमेरिका हो, चाहे वो मेसो अमेरिका हो, मेक्सिको तक, कैरिबियन देश हो, इनमें जो एक वातावरण है इस वक्त, जिससे लोग कह रहे हैं कि हम अपना अलग अस्तित्व बनाए रखना चाहते हैं। तो ये जो अमेरिकास का एक नया पहलू है, जो मेरे ख्याल से एक एक तरफ तो वामपंथी आंदोलन जैसे जैसे ताकतवर हुआ, खास तौर के जो नया एक लेफ्ट की वहां पर देखा हमने, उसका
उभार जो आ रहा है तमाम एक के बाद एक दूसरे देश,
दो दो तीन लहर इसकी हो चुकी है। इसीलिए मैं कहूंगा कि एक एक लहर जो आ रहा है, कुछ आगे जाता है, कुछ पीछे जाता है, फिर आता है, फिर जाता है। वो 2000 के बाद लगता है कि Latin America में एक अपना अपने ऊपर एक आस्था वहां बनना शुरू हुआ है। वो अब सिर्फ अमेरिका के छत्र छाया के नीचे रहेंगे, ये उन, उनको स्वीकार नहीं है। और छोटे मोटे मुल्क भी ये बात कह रहे हैं, चाहे वो कैरिबियंस के हों दूसरे जगहों के हो, ये बात कह रहे हैं। तो ये डेमोक्रेसी वर्सेस ऑटोक्रेसी जो अमेरिका कहता है, वो तो एक बहुत ही सुविधावादी नीति है। जो मेरा दोस्त है वो डेमोक्रेटिक है, जो मेरा दोस्त नहीं है वो ऑटोक्रेटिक है। ये जो उनका लक्ष्मण रेखा है, दूसरे लोग इसको नहीं मानते। क्यूबा पर जो सैंक्शंस रहे हैं, Latin America बड़े पैमाने में इसका विरोध है। जो मुल्क उनके साथी मुल्क है उनमें भी आम जनता के अंदर ये छवि है कि क्यूबा के साथ जो हो रहा है पिछले पचास साल से ये गलत है। तो ये बात सामने जो है लोगों की, उसको देखते हुए बहुत राष्ट्रों ने इस बार इस बात को साबित किया कि अमेरिका को समिट में आप क्योंकि आपके यहाँ हो रहा है, आप किसको इनवाइट करोगे किसको इनवाइट नहीं करोगे ये खुद नहीं कर सकते। इसके ऊपर चर्चा होनी चाहिए और दूसरे लोग के साथ मिलके तय होना चाहिए कौन आएगा अमेरिका के समिट पे, कौन नहीं आएगा। बाइडेन साहब या अमेरिका एक राष्ट्र है, वो सबके ऊपर इस तरह से अपना व्यूज नहीं थोप सकते। तो ये मैक्सिको जो एकदम उनकी पड़ोसी मुल्क है, इन्होंने साफ कहा, उनका प्रेसिडेंट ओब्राडोर ने साफ कहा, जिसको आम लोग के नाम से पुकारा जाता है, उन्होंने साफ कहा कि ये हम स्वीकार नहीं करते, क्यूबा वेनेजुएला इनको, इनको, इनको नहीं बुलाएंगे तो हम नहीं आते।
बिल्कुल बगल में।
तो ये तीन मुल्क को ना आने की जो बात बाइडेन ने कही, उससे दस कम से कम प्रेसिडेंट इसमें शामिल नहीं हुए। अलग-अलग कारण हो सकता है, पर ज्यादातर इस बात पे कि ये समिट जो है जिस तरह से आपने किया ये सही नहीं है। तो ये अमेरिका भी वहां कुछ कहने के लिए नहीं था। जनवाद और ये जो बात कही उन्होंने डेमोक्रेटिक और अनडेमोक्रेटिक, तो वहां हेटी को जो प्रेसिडेंट भी नहीं है उसको आपने बुलाया, जिसपे अभी भी इल्जाम है कि उसी ने कू कराया था पिछले प्रेसिडेंट को मरवाने के लिए।
सारा, हाँ, सारा का सारा सत्ता बदल कर आया था। जी
तो ये जब बातें आ रही है, कहा कि आप ये कह रहे हो एक तरफ, तरफ एक तरफ कि ये क्यूबा डेमोक्रेटिक नहीं है, हालांकि लगातार वहां पर इलेक्शंस होती है, और इधर हेटी में जिसके ऊपर आरोप है कि पिछले प्रेसिडेंट को उसने हटाया और उसकी हत्या कर दी, करा दी, तो उसको आप बुला रहे हो कि हेटी की प्रतिनिधि है। तो डेमोक्रेसी क्या आप तय करते हो कि कौन सा मुल्क डेमोक्रेटिक है या नहीं? ये तो हम जानते हैं कि उनकी डेमोक्रेटिक का जो संज्ञा है, संज्ञा है वो है कि हम जिसको ठप्पा लग देते हैं डेमोक्रेटिक वही डेमोक्रेटिक है, जिनको पर ठक्का ठप्पा नहीं लगाते कहते ऑटोक्रेटिक है वो ऑटोक्रेटिक है, चाहे वहां चुनाव होता है, ये होता है, नहीं होता, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
जी प्रबीर, एक चीज एक चीज यहाँ मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जो लातिन अमरीकी देशों में दिखाई दे रहा है सत्ता का परिवर्तन या उसकी चाह या कश्मकश जो चल रही है बड़े पैमाने पे तमाम देशों में, उसी के साथ साथ मैक्सिको और सहित बाकी देशों का भी जुड़ना, क्या जो नीतियां रही हैं, क्योंकि हर जगह हमने देखा है कि जो आर्थिक नीतियां अभी तक अमेरिका के दबाव में इस पूरे इलाके में चल रही थी, उसके खिलाफ बड़े पैमाने पे लोगों में आक्रोश है और वो पॉलिटिकली रिप्रेजेंट हो रही है, उसके रिफ्लेक्शंस हो रहे हैं। क्या ये जो बायकॉट अभी लोगों ने किया और सीधे-सीधे डेमोक्रेसी की पूरी परिभाषा पर सवाल उठाया, क्या इसका कनेक्शन उन नीतियों को भी चुनौती देने से दिखाई देता है?
देखिए, Latin America को अमेरिका अपना न्यू कॉलोनी मान के चल रहा था। उसके खिलाफ जो आप हम वामपंथी रुझान की सरकारें वहाँ आई है, जो तीन लहर की हम बात कर रहे थे, वो उससे जुड़ा हुआ है, क्योंकि वो
हाँ, कोलंबिया का हम ये इंतजार कर रहे हैं अभी हम।
अभी कोलंबिया की तो मैं लहर इसमें आएगा नहीं आएगा, कोलंबिया कोलंबिया तक पहुंचेगा नहीं तो अलग बात है, पर मैं लहरों की बात जो कह रहा हूँ कि जैसे पहले हुआ था, इसके बाद शावेज वगैरह आए, लूला वगैरह आए, तो एक लगातार की वामपंथी सर, सरकारें आई है, उनको गिराई भी गई है।
जी,
तो ये ऐसा नहीं है कि बहुत आसानी से आए गए, इस उनको गिराया भी गया है, उसको उस पर चर्चा आज नहीं कर रहा हूँ। पर ये वामपंथी जो रुझान है उसके साथ साथ आपने सही कहा कहा कि अमेरिका का जो नियो कॉलोनीज की पॉलिसीज थी वो कमज़ोर इसलिए हुआ है कि आज अमेरिका खास कोई चीज उत्पादन नहीं करता अस्त्रों के अलावा, वो प्राइमरी प्रोडक्ट करता है, जैसे तेल है, खाने की चीजें हैं, ये बात तो है, पर उत्पादन अगर कोई करता है बड़े पैमाने पे तो वो चीन करता है, और चीन का इसीलिए ट्रेड Latin America से भी काफी बढ़ा है। तो ये पहले जो अमेरिका का दबाव था, आर्थिक दबाव था, राजनीतिक दबाव था, और ट्रेड एक बहुत बड़ा हिस्सा अमेरिका के साथ होता, धीरे धीरे वो कम हो गया है। तो इसीलिए चीन क्योंकि इकोनॉमिकली उनके लिए काफी अहम रूप रुख अदा कर रहे हैं, तो उसको देखते हुए जो पहले की नियो कॉलोनियल दबाव अमेरिका का था Latin America को, मुझे लगता है ये भी ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव तौर पे ये कम हो रहा है और उसका राजनीतिक छवि इसीलिए बदल रहा है।
वो काफी कम हुआ।
तो अमेरिका का वीकनिंग जो है वो खास तौर से रूस के युद्ध के बाद और बड़े पैमाने पे होने की संभावना है, क्योंकि वो डॉलर की जो हेजेमनी है, सैंक्शंस की जी जो धमकियां हैं, वो हो सकता है कमजोर पड़े।
उसको भी, उसको भी, हाँ, उसको भी एक चुनौती मिलना और एक रूबल का दूसरे ढंग से इंटरेक्शन के लिए और लेन देन के लिए करेंसी के तौर पे सामने आना भी एक रास्ता दिखाई दे रहा है लोगों को। दोस्तों, हमने देखा कि जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है वह किस तरह से हर समय दरवाजे खोले रखती है। चीन और अमेरिका जो लगातार भिड़ते रहते हैं, लड़ते रहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर डायलॉग करते हैं। और वहीं दूसरी तरफ अमेरिका जो मान के चलता है कि उसका वर्चस्व बिल्कुल बना हुआ है, सारे लोग उसके इशारे पर, उसके डंडे पर घूमते रहेंगे, नाचते रहेंगे, ऐसा हो नहीं रहा। यानी सत्ता में बड़े पैमाने पर परिवर्तन, यूँ कहिए कि प्रकृति का ही नियम नहीं, अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति का भी नियम है। इसीलिए बेहद जरूरी है हर खबर की पड़ताल करना, भीतर तक जाना और देखना खबर का असली मर्म। इसीलिए आप सबसे गुजारिश है कि देखिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए NewsClick और Padtaal Duniya Bhar Ki। शुक्रिया।